मर्कुस रचित सुसमाचार पहला अध्याए परमेश्वर के पुत्र यीशु मसीह के सुसमाचार का आरंभ जैसे यशा याह भविश्य द्वक्ता की पुस्तक में लिखा है देख मैं अपने दूद को तेरे आगे भेजता हूँ जो तेरे लिए मार्ग सुधारेगा जंगल में एक पुकारने वाले का शब्द सुनाई दे रहा है प्रभु का मार्ग तयार करो और उसकी सड़के सीधी करो युहन्ना आया जो जंगल में बब्तिस्मा देता और पापों की क्षमा के लिए मन फिराव के बब्तिस्मा का प्रचार करता था और सारे यहूदिया देश के और यरुशलेम के सब रहने वाले निकल कर उसके पास गए और अपने पापों को मान कर यर्दन नदी में उससे बब्तिस्मा लिया युहन्ना उठ के रोम का वस्त्र पहने और अपनी कमर में चमडे का पटुका बांधे रहता था और टिड्डियां और बन मधु खाया करता था और ये प्रचार करता था मेरे बाद वो आने वाला है जो मुझ से शक्तिमान है मैं इस योगे नहीं कि जुक कर उसके जूतों का बंध खोलूं मैंने तो तुम्हे पानी से बब्तिस्मा दिया है पर वो तुम्हे पवित्र आत्मा से बब्तिस्मा देगा उन दिनों यीशु ने गलील के नासरत से आकर यर्दन में युहन्ना से बप्तिस्मा लिया और जब वो पानी से निकल कर उपर आया तो तुरंट उसने आकाश को खुलते और आत्मा को कभूतर की नाई अपने उपर उतरते देखा और ये आकाश वानी हुई तु मेरा प्रिये पुत्र है, तुझसे मैं प्रसंद हूँ तब आत्मा ने तुरंट उसको जंगल की ओर भेजा और जंगल में चालीस दिन तक शैतान ने उसकी परीक्षा की और वो वन पशुओं के साथ रहा और स्वर्ग दूत उसकी सेवा करते रहे युहन्ना के पकड़वाए जाने के बाद यिशू ने गलील में आकर परमेश्वर के राज्य का सुसमाचार प्रचार किया और कहा समय पूरा हुआ है और परमेश्वर का राज्य निकटा गया है मन फिराओ और सुसमाचार पर विश्वास करो गलील की जील के किनारे जाते हुए उसने शमौन और उसके भाई अंद्रियास को जील में जाल डालते देखा क्योंके वे मचुए थे और यीशु ने उनसे कहा मेरे पीछे चले आओ, मैं तुमको मनुश्यों के मचुए बनाऊंगा वे तुरंट जालों को छोड़कर उसके पीछे हो लिए और कुछ आगे बढ़कर उसने जबदी के पुत्र याकूब और उसके भाई युहन्ना को नाव पर जालों को सुधारते देखा उसने तुरंट उन्हें बुलाया और वे अपने पिता जबदी को मजदूरों के साथ नाव पर छोड़कर उसके पीछे चले गए और वे कफरन हूम में आए और वो तुरंट सब्द के दिन सभा के घर में जाकर उपदेश करने लगा लोग उसके उपदेश से चकित हुए क्योंकि वो उन्हें शास्तियों की नाई नहीं परंटु अधिकारी की नाई उपदेश देता था और उसी समय उनकी सभा के घर में एक मनुष्य था जिसमें अशुध आत्मा थी उसने चिला कर कहा एई एशु नास्री हमें तुस्से क्या का या तु अबे नाश करने आया है मैं तुझे जानता हूँ तु काउन है परमेश्वर का पावित्रचन येशु ने उसे डाट कर कहा चुप रह और उसमें से निकल जा तब अशुध आत्मा उसको मरोड कर और बड़े शब्द से चिला कर उसमें से निकल गई इस पर सब लोग आश्चर्य करते हुए हापस में वाद विवाद करने लगे ये क्या बात है ये तो कोई नया उतीश है वो अधिकार के साथ अशुध आत्माओं को भी आग्या देता है और वे उसकी आग्या मानती हैं तो उसका नाम तुरंथ गलील के आसपास के सारे देश में हर जगह फैल गया और वो तुरंथ आराधनालय में से निकल कर याकूब और युहन्ना के साथ शमौन और अंध्रियास के घर आया और शमौन की सास जुवर से पीडि थी और उन्होंने तुरंथ उसके विशय में उस से कहा तब उसने पास जा कर उसका हाथ पकड़ कर उसे उठाया और उसका ज्वर उतर गया और वो उनकी सेवा टहल करने लगी संध्या के समय जब सूर्य डूग गया तो लोग सब बीमारों को और उन्हें जिनमें दुष्टात्माई थी उसके पास लाए और सारा नगर द्वार पर इकठा हुआ और उसने बहुतों को जो नाना प्रकार की बीमारियो से दुखी थे, जंगा किया और बहुत दुष्टात्माओं को निकाला और दुष्टात्माओं को बोलने न दिया क्योंकि वे उसे पपचानती थी और भोर को दिन निकलने से बहुत पहले वो उठकर निकला और एक जंगली स्थान में गया और वहां प्रार्थना करने लगा तब शमौन और उसके साथ ही उसकी खोज में गए जब वो मिला तो उससे कहा सब लोग तुझे ढून रहे हैं उसने उनसे कहा आओ हम कहीं और आसपास की बस्तियों में जाएं कि मैं वहां भी प्रचार करूँ क्योंकि मैं इसी लिए निकला हूँ सो वो सारे गलील में उनकी सभाओं में जा जाकर प्रचार करता और दुष्ट आत्माओं को निकालता रहा और एक कोड ही ने उसके पास आकर उससे बिनती की और उससे कहा वो यदि तू चाहे तो मुझे शुद कर सकता है उसने उस पर तरस खाकर हाथ बढ़ाया और उससे चुद कर कहा मैं चाहता हूँ तू शुद हो जा और तुरंथ उसका कोड जाता रहा और वो शुद हो गया तब उसने उसे चिता कर तुरंथ विदा किया और उससे कहा देख किसी से कुछ मत कहना परन्तु जाकर अपने आपको याजक को दिखा और अपने शुद होने के विशय में जो कुछ मूसा ने ठहराया है उसे भेंट चड़ा कि उस पर गवा ही हो परन्तु वो बाहर जाकर इस बात को बहुत प्रचार करने और यहां तक फैलाने लगा कि यीशु फिर खुलम खुला नगर में न जा सका परन्तु बाहर जंगली स्थानों में रहा और चहु और से लोग उसके पास आते रहे कई दिन के बाद वो फिर कफरन हूम में आया और सुना गया कि वो घर में है फिर इतने लोग इकठे हुए कि द्वार के पास भी जगहें नहीं मिली वो उन्हें वचन सुना रहा था और लोग एक जोले के मारे हुए को चार मनुश्यों से उठवा कर उसके पास ले आये जब वे भीर के कारण उसके निकट न पहुँच सके तो उन्होंने उस छट को जिसके नीचे वो था खोल दिया और जब उसे उधेर चुके तो उस खाट को जिस पर जोले का मारा हुआ पड़ा था नीचे लटका दिया यीश्यों ने उनका विश्वास देखकर उस जोले के मारे हुए से कहा हे पुद्र तेरे बाप ख्षमा हुए तब कई एक शास्त्री जो वहां बैठे थे अपने अपने मन में विचार करने लगे ये मनुश्य क्यों ऐसा कहता है ये तो परमेश्वर की निंदा करता है परमेश्वर को छोड़ और कौन बाप ख्षमा कर सकता है येश्यू ने तुरंत अपनी आत्मा में जान लिया कि वे अपने अपने मन में ऐसा विचार कर रहे है और उनसे कहा तुम अपने अपने मन में ये विचार क्यों कर रहे हो सहज क्या है क्या जोले के मारे से ये कहना कि तेरे पाप ख्षमा हुए यह यह कहना कि उठ अपनी खाट उठाकर चल फिर परन्तु जिससे तुम जान लो कि मनुष्य के पुत्र को पृत्वी पर पापक्षमा करने का भी अधिकार है। उसने उस जोले के मारे हुए से कहा, मैं तुझसे कहता हूँ, उठ अपनी खाट उठाकर घर चला जा। वो उठा और तुरंत खाट उठाकर सब के सामने से निकल कर चला गया। इस पर सब चकित हुए और परमेश्वर की बढाई करके कहने लगे, हमने यह सा कभी नहीं देखा। वो फिर निकल कर जील के किनारे गया और सारी भीड उसके पास आई और वो उन्हें उपदेश देने लगा। जाते हुए उसने हलफई के पुत्र को चुंगी की चौकी पर बैठे देखा और उससे कहा, मेरे पीछे हो ले। और वो उठकर उसके पीछे हो लिया। जब वो उसके गर में भुजन करने बैठा और बहुत से चुंगी लेने वाले और पापी यिशू और उसके चेलों के साथ भुजन करने बैठे। क्योंकि वे बहुत थे और उसके पीछे हो लिये थे शास्त्रियों और फरीसियों ने ये देख कर कि वो पापियों और चुंगी लेने वालों के साथ भोजन कर रहा है उसके चेलों से कहा वो तो चुंगी लेने वालों और पापियों के साथ खाटा पीता है येशु ने ये सुनकर उनसे कहा, भले चंगों को वैद्य की आविशक्ता नहीं, परन्तु बीमारों को है, मैं धर्मियों को नहीं, परन्तु पापियों को बुलाने आया हूँ। युहन्ना के चेले और फरीसी उपवास करते थे, सो उन्होंने आकर उससे कहा, युहन्ना के चेले और फरीसीों के चेले क्यों उपवास रखते हैं, परन्तु तेरे चेले उपवास नहीं रखते। और एक पड़े का पेवंद, पुराने पहिरावन पर कोई नहीं लगाता, नहीं तो वो पेवंद उसमें से कुछ खीच लेगा, अर्थात नया पुराने से, और वो और भी फट जाएगा, नए दाकरस को पुरानी मश्कों में कोई नहीं रखता, नहीं तो दाकरस मश्कों को फार देगा और दाकरस और मश्कें दोनों नश्ट हो जाएंगी परन्तु दाक का नया रस नई मश्कों में भरा जाता है और ऐसा हुआ कि वो सब्द के दिन खेतों में से होकर जा रहा था और उसके चेले चलते हुए बाले तोड़ने लगे तब फरीसियों ने उससे कहा ये सब के दिन वह काम क्यों करते हैं जो उचित नहीं उसने उनसे कहा क्या तुमने कभी नहीं पड़ा कि जब दाउद को आवशकता हुई और जब वो और उसके साथी भूके हुए तब उसने क्या किया था उसने क्यों कर अवियातार महायाजक के समय परमेश्वर के भवन में जाकर भेंट की रोटियां खाएं जिनका खाना याजकों को छोड़ और किसी को भी उचित नहीं और अपने साथियों को भी दी और उसने उनसे कहा सब्द का दिन मनुष्य के लिए बनाया गया है न कि मनुष्य सब्द के दिन के लिए इसलिए मनुष्य का पुत्र सब्द के दिन का भी स्वामी है और वो आराधनाले में फिर गया वहाँ एक मनुष्य था जिसका हाथ सूख गया था वे उस पर दोश लगाने के लिए उसकी घात में लगे थे कि देखें वो सब्ध के दिन में उसे चंगा करता है अत्वा नहीं उसने सूखे हाथ वाले मनुष्य से कहा बीच में खड़ा हो और उनसे कहा क्या सब्ध के दिन भला करना उचित या बुरा करना प्राण को बचाना या मारना वे चुप रहे और उसने उनके मन की कठोरता से उदास होकर क्रोध से चारों और देखा और उस मनुष्य से कहा अपना हाथ बढ़ा उसने बढ़ाया और उसका हाथ अच्छा हो गया तब फरीसी बाहर जाकर तुरंक हेरोधियों के साथ उसके विरोध में सम्मती करने लगे कि उसे किस प्रकार नाश करें और येशु अपने चेलों के साथ जील की ओर चला गया और गलील से एक बड़ी भीड उसके पीछे हो ली और यहुदिया और यरुशलेम और इदूमिया से यर्दन के पार और सूर और सैदा के आसपास से एक बड़ी भीड ये सुनकर के वो कैसे आश्चर्य के काम करता है उसके पास आई और उसने अपने चेलों से कहा भीड के कारण एक छोटी नाव मेरे लिए तयार रहे कि वे मुझे दबा न सके उसने बहुतों को चंगा किया था और जितने लोग रोग से क्रसित थे उसे चूने के लिए उस पर गिर पड़ते थे अशुध आत्माएं भी जब उसे देखती थी तो उसके आगे गिर पड़ती थी और चिला कर कहती थी तू परमेश्वर का पुत्र है और उसने उन्हें बहुत चिताया कि वे उसे प्रगट ना करें फिर वो पहार पर चढ़ गया और जिन्हें वो चाहता था उन्हें अपने पास बुलाया और वे उसके पास चले आए तब उसने बारह पुरुषों को नियुक्त किया कि वे उसके साथ साथ रहें और वो उन्हें भेजे कि प्रचार करें और दुष्टात्माओं के निकालने का अधिकार रखें और वे ये हैं शमौन जिसका नाम उसने पत्रस रखा और जबदी का पुत्र याकूब और याकूब का भाई यूहन्ना जिनका नाम उसने बू अनर्गिस अर्थात गरजन के पुत्र रखा और अंद्रियास, फिलिपुस, बर्तुलमई, मत्ती, धोमा और हलफई का पुत्र याकूब और तद्दी और शमौन का नानी और यहूदा, सकरियोती जिसने उसे पकड़वा भी दिया और वो घर में आया और ऐसी भीड इकठी हो गई के वे रोटी भी न खा सके जब उसके कुटुमबियों ने ये सुना, तो उसे पकड़ने के लिए निकले, क्योंकि कहते थे कि उसका चित ठिकाने नहीं है और शास्त्री जो यरुशलेम से आये थे, ये कहते थे उसमें शैतान है और ये भी कि वो दुष्टात्माओं के सरदार की सहायता से दुष्टात्माओं को निकलता है और वो उन्हें पास बुलाकर उनसे दृश्टानतों में कहने लगा शैतान क्यों कर शैतान को निकाल सकता है यदि किसी राज्य में फूट पड़े तो वो राज्य कैसे स्थिर रह सकता है यदि किसी घर में फूट पड़े तो वो घर क्यों कर स्थिर रह सकेगा और यदि शैतान अपना ही विरोधी होकर अपने में फूट डाले तो वो कैसे बना रह सकता है उसका तो अंत ही हो जाता है कोई मनुष्य किसी बलवन्त के घर में घुसकर उसका माल लूट नहीं सकता जब तक कि वो पहले उस बलवन्त को न बांध ले और तब उसके घर को लूट लेगा मैं तुमसे सच कहता हूँ मनुष्यों की संतान के सब पाप निंदा जो वे करते हैं क्षमा की जाएगी परन्तु जो कोई पवित्र आत्मा के विरुद निंदा करे वो कभी भी क्षमा न किया जाएगा वरन वो अनन्त पाप का अपराधी ठहरता है क्योंकि वे ये कहते थे कि उसमें अशुद आत्मा है और उसकी माता और उसके भाई आए और बाहर खड़े होकर उसे बुलवा भेजा भीर उसके आस पास बैठी थी और उन्होंने उससे कहा देख तेरी माता और तेरे भाई बाहर तुझे ढूंडते हैं उसने उन्हें उत्तर दिया मेरी माता और मेरे भाई कौन है और उन्पर जो उसके आस पास बैठे थे द्रिष्ट करके कहा देखो मेरी माता और मेरे भाई ये हैं क्योंकि जो कोई परमेश्वर की इच्छा पर चले वही मेरा भाई और बहिन और माता है चौथा अध्याए वो फिर जील के किनारे उपदेश देने लगा और ऐसी बड़ी भीड उसके पास इकठी हो गई कि वो जील में एक नाव पर चढ़कर बैठ गया और सारी भीड भूमी पर जील के किनारे खड़ी रही वो उन्हें द्रिष्टानतों में बहुत सी बातें सिखाने लगा उसने अपने उपदेश में उनसे कहा सुनो एक बोने वाला बीच बोने के लिए निकला बोते समय कुछ तो मारक के किनारे गिरा और पक्षियों ने आकर उसे चुग लिया कुछ पथरीली भूमी पर गिरा जहां उसको बहुत मिट्टी न मिली गेहरी मिट्टी न मिलने के कारण जल दूगाया और जब सूर्य निकला तो जल गया और जड न पकड़ने के कारण सूख गया और कुछ तो जाडियों में गिरा और जड़ियों ने बढ़कर उसे दबा लिया और वो फल न लाया परन्तु कुछ अच्छी भूमी पर गिरा वो उगा और बढ़कर फल वंत हुआ कोई तीस गुणा, कोई साथ गुणा और कोई सौ गुणा फल लाया और उसने कहा जिसके पास सुनने के लिए कान हो वो सुन ले जब वो अकेला रह गया तो उसके साथियों ने उन बारह समेत उससे इन द्रिश्टान्तों के विशय में पूछा उसने उनसे कहा तुमको तो परमेश्वर के राज्य के भेद की समझ दी गई है परन्तु बाहर वालों के लिए सब बातें द्रिश्टान्तों में होती है इसलिए कि वे देखते हुए देखें और उन्हें सुझाई न पड़े और सुनते हुए सुने भी और न समझें ऐसा ना हो कि वे फिरें और क्षमा किये जाएं फिर उसने उनसे कहा क्या तुम ये द्रिश्टान्त नहीं समझते तो फिर और सब द्रिश्टान्तों को कैसे समझोगे बोने वाला वचन बोता है जो मारक के किनारे के हैं जहां वचन बोया जाता है ये वे हैं कि जब उन्होंने सुना तो शैतान तुरंत आकर वचन को जो उनमें बोया गया था उठा ले जाता है वैसे ही जो पथरीली भूमी पर बोय जाते हैं ये वे हैं जो वचन को सुनकर तुरंत आनंद से ग्रहन कर लेते हैं परंतु अपने भीतर जड़ न रखने के कारण वे थोड़े ही दिनों के लिए रहते हैं इसके बाद जब वचन के कारण उन पर कलेश्था उपदरव होता है वे तुरंत ठोकर खाते हैं और जो छाडियों में बोय गए ये वे हैं जिन्होंने वचन सुना और संसार की चिंता और धन का धोका और और वस्तुओं का लोब उन में समा कर वचन को दबा देता है और उन निशफल रह जाता है और जो अच्छी भूमी में बोय गए ये वे हैं जो वचन सुनकर ग्रहन करते और फल लाते हैं कोई तीस गुणा कोई साथ गुणा और कोई सौ गुणा और उसने उन से कहा क्या दिये को इसलिए लाते हैं कि पैमाने या खाट के नीचे रखा जाए क्या इसलिए नहीं कि दीवट पर रखा जाए क्यूंकि कोई वस्तू छिपी नहीं जो प्रकाश में न लाई जाए और ना कुछ गुपत है जो प्रकट न किया जाए यदि किसी के सुनने के कान हो तो सुन ले फिर उसने उन से कहा चौकस रहो कि क्या सुनते हो जिस नाप से तुम नापते हो उसी से तुम्हारे लिए भी नापा जाएगा और तुमको अधिक दिया जाएगा क्यूंकि जिसके पास है उसको दिया जाएगा परंतु जिसके पास नहीं है उससे वो भी जो उसके पास है ले लिया जाएगा फिर उसने कहा परमेश्वर का राज्य ऐसा है जैसे कोई मनुष्य भूमी पर बीज छीटे और रात को सोए और दिन को जागे और वो बीज ऐसे उगे और बढ़े कि वो न जाने पृत्वी आप से आप फल लाती है पहले अंकुर तब बाल और तब बालों में तयार दाना परन्तु जब दाना पक जाता है तब वो तुरंत हंसिया लगाता है क्योंकि कटनी आ पहुँची है फिर उसने कहा हम परमेश्वर के राज्य की उपमा किस से दें और किस दृष्टांत से उसका वरणन करें वो राई के दाने के समान हैं जब वो भूमी में बोया जाता है तो भूमी के सब बीजों से छोटा होता है परंतु जब बोया गया तो उग कर सब साग पात से बड़ा हो जाता है और उसकी ऐसी बड़ी डालिया निकलती हैं कि आकाश के पक्षी उसकी चाया में बसेरा कर सकते हैं और वो उन्हें इस प्रकार के बहुत द्रिष्टांत दे दे कर उनकी समझ के अनुसार वचन सुनाता था और बिना द्रिष्टांत कहे उनसे कुछ नहीं कहता था परंतु एकांत में वो अपने निज चेलों को सब बातों का अर्थ बताता था उसी दिन जब सांज हुई तो उसने उनसे कहा आओ हम पार चलें और वे भीड को छोड़ कर जैसा वो था वैसा ही उसे नाव पर साथ ले चले और उसके साथ और भी नावें थी तब बड़ी आंधी आई और लहरे नाव पर यहां तक लगी कि वो अब पानी से भरी जाती थी और वो आप पिछले भाग में गद्धी पर सो रहा था तब उन्होंने उसे जगा कर उससे कहा ए गुरू क्या तुझे चिंता नहीं कि हम ना आशुए जाते हैं तब उसने उठकर आंधी को डाटा और पानी से कहा शांत रह थम जा और आंधी थम गई और बड़ा चैन हो गया और उनसे कहा तुम क्यू डरते हो क्या तुमें अब तक विश्वास नहीं और वे बहुत ही डर गए और आपस में बोले ये कौन है कि आंधी और पानी भी उसकी आग्या मानते है और वे जील के पार गिरा सेनियों के देश में पहुँचे जब वो नाव पर से उत्रा तो तुरंत एक मनुश्य जिसमें अशुध आत्मा थी कबरों से निकल कर उसे मिला वो कबरों में रहा करता था और कोई उसे सांकलों से भी न बांध सकता था वो बार बार बेड़ियों और सांकलों से बांधा गया था पर उसने सांकलों को तोड़ दिया और बेड़ियों के तुकडे तुकडे कर दिये थे और कोई उसे वश में नहीं कर सकता था वो लगातार रात दिन कबरों और पहाडों में चिलाता और अपने को पत्थरों से घायल करता था वो ईशु को दूर ही से देख कर दोड़ा और उसे प्रणाम कर उचे शब्द से चिला कर बोला क्योंकि उसने उससे कहा था उसने उससे पूछा तेरा क्या नाम है उसने उससे कहा और उसने उससे बहुत बिनती की हमें इस देश से बाहर ना भेज वहाँ पहाड पर सुरों का एक बड़ा जुंड चर रहा था और उन्होंने उससे बिनती कर कहा हमें उन सुरों में पेज़ते कि हम उनके बीतर जाए सो उसने उन्हें आग्या दी और अशुद्ध आत्मा निकल कर सुरों के बीतर पैख गई और जुंड जो कोई दो हजार का था कडाडे पर से छपट कर जील में जा पड़ा और दूब मरा और उनके चरवाहों ने भाग कर नगर और गामों में समाचार सुनाया और जो हुआ था लोग उसे देखने आए और ईशु के पास आकर तो उसको जिसमें दुष्टातमाई थी अर्थात जिसमें सेना समाई थी कपड़े पहने और सचेत बैठे देखकर धर गए और देखने वालों ने उसका जिसमें दुष्टात्माई थी और सुरों का पूरा हाल उनको कह सुनाया और वे उससे बिनती करके कहने लगे हमारे सिवानों से चला जा जब वो नाव पर चढ़ने लगा तो वो जिसमें पहले दुष्टात्माई थी उससे बिनती करने लगा मुझे अपने साथ रहने दे परन्तु उसने उसे आग्या ना दी और उससे कहा अपने घर जाकर अपने लोगों को बता कि तुझ पर दया करके प्रभु ने तेरे लिए कैसे बड़े काम किये है वो जाकर दिक्का पुलिस में इस बात का प्रचार करने लगा कि यीशु ने उसके लिए कैसे बड़े काम किये और सब आश्चर्य करते थे जब यीशु फिर नाव पर गया तो एक बड़ी भीड उसके पास इकठी हो गई और वो जील के किनारे था और याईर नाम आराधनाले के सरदारों में से एक आया और उसे देखकर उसके पावों पर गिरा और उसने ये कहकर बहुत बिनती की कि मेरी चोटी बेटी मरने पर है तु आकर उसपर हाथ रख कि वह चंगी होकर जीवित रहे तब वो उसके साथ चला और बड़ी भीड उसके पीछे हो ली यहां तक कि लोग उसपर गिरे पड़ते थे और एक स्त्री जिसको बारह वर्ष से लहु बहने का रोक था और जिसने बहुत वैद्दियों से बड़ा दुख उठाया और अपना सब माल व्याय करने पर भी कुछ लाब न उठाया था परंतु और भी रोगी हो गई थी यीशू की चर्चा सुनकर भीड में उसके पीछे से आई और उसके वस्त्र को छूलिया उसने कहा तो उस बीमारी से अच्छी हो गई यीशू ने तुरंत अपने में जान लिया कि उसमें से सामर्थ निकली है और भीड में पीछे फिर कर पूछा मेरा वस्त्र किसने चुआ उसके चेलों ने उससे कहा तु देखता है कि भीड तुछ पर गिरी बढ़ती है और तु कहता है किसने मुझे चुआ तब उसने उसे देखने के लिए जिसने ये काम किया था चारों और द्रिष्टी की तब वस्त्री ये जान कर कि उसकी कैसी भलाई हुई है दर्ती और कापती हुई आई और उसके पाउं पर गिर कर उससे सब हाल सच सच कह दिया उसने उससे कहा पुत्री तेरे विश्वास ने तुझे चंगा किया है कुशल से जा और अपनी इस बिमारी से बची रह वो ये कह ही रहा था कि आराधनालय के सरदार के घर से लोगों ने आकर कहा तेरी बेटी तो मर गई अब गुरू को क्यों दुख देता है जो बात वे कह रहे थे उसको इश्व ने अन सुनी करके आराधनालय के सरदार से कहा मत डर केवल विश्वास रख और उसने पत्रस और याकूब और याकूब के भाई युहन्ना को छोड और किसी को अपने साथ आने न दिया और आराधनालय के सरदार के घर में पहुँचकर उसने लोगों को बहुत रोते और चिलाते देखा तब उसने भीतर जाकर उनसे कहा तुम क्यों हल्ला मचाते और रोते हो लड़की मरी नहीं परंतु सो रही है वे उसकी हसी करने लगे परंतु उस सब को निकाल कर लड़की के माता पिता और अपने साथियों को ले वो भीतर गया जहां लड़की पड़ी थी लड़की का हाथ पकड़ कर उससे कहा तलीता कुमी जिसका अर्थ है हे लड़की मैं तुझसे कहता हूँ उठ लड़की तुरंत उठकर चलने फिरने लगी क्योंकि वो बारा वर्ष की थी इस पर लोग बहुत चकित हो गए फिर उसने उन्हें चिता कर आग्या दी कि ये बात कोई जानने न पाए और कहा उसे कुछ खाने को दिया जाए चठा अध्याए वहां से निकल कर वो अपने देश में आया और उसके चेले उसके पीछे हो लिए सब्द के दिन वो आराधनालय में उपदेश करने लगा और बहुत लोग सुनकर चकित हुए और कहने लगे इसको ये बाते कहां से आ गए और ये कौन सा ग्यान है जो उसको दिया गया है और कैसे सामर्द के काम उसके हाथों से प्रकट कोते हैं क्या ये वही बढ़ा ही नहीं जो मर्यम का पुत्र और याकूब और योसेस और यहूदा और शमौन का भाई है और क्या उसकी बहने यहां हमारे बीच में नहीं रहती। इसलिए उन्होंने उसके विशय में ठोकर खाई। येशु ने उनसे कहा। भविश्य द्वक्ता अपनी देश और अपने कुटुम और अपने घर को छोड़ और कहीं भी निरादर नहीं होता। और वो वहां कोई सामर्थ का काम न कर सका। केवल थोड़े बीमारों पर हाथ रखकर उन्हें चंगा किया। और उसने उनके अवश्वास पर आश्चर्य किया। और चारों ओर के गावों में उपदेश करता फिरा। और वो बारहों को अपने पास बुला कर उन्हें दो-दो करके भेजने लगा और उन्हें अशुध आत्माओं पर अधिकार दिया और उसने उन्हें आज्या दी मार्ग के लिए लाठी छोड़ और कुछ न लो न तो रोटी न जोली न पटुके में पैसे परन्तु जूतियां पहनो और दो दो कुरते न पहनो और उसने उनसे कहा जहां कहीं तुम किसी घर में उत्रो तो जब तक वहाँ से विदा न हो तब तक उसी में ठहरे रहो जिस स्थान के लोग तुम्हें ग्रहन न करें और तुम्हारी न सुनें वहां से चलते ही अपने पैरों की धूल जाड दालो कि उन पर गवाही हो और उन्होंने जाकर प्रचार किया कि मन फिराएं और बहुत दुष्ट आत्माओं को निकाला और बहुत बीमारों पर तेल मलकर उन्हें चंगा किया और हेरो देश राजा ने उसकी चर्चा सुनी क्योंकि उसका नाम फैल गया था उसने कहा यूहन्ना बक्तिसमा देने वाला मरे हुओं में से जी उठा है इसलिए उससे ये सामर्थ के काम प्रकट होते हैं और उन्हे कहा ये एलिया है परण दूसरोंने कहा भविश्य दुखता या भविश्य दुखतों में से किसी एक के समान है हेरो देस ने ये सुनकर कहा जिस यहुनना का सर बैने कटवाया था वही जी उड़ा है क्योंकि हेरो देस ने अपने भाई फिलिपुस की पतनी हेरो दियास के कारण जिससे उसने बयाह किया था लोगों को भेज कर युहन्ना को पकड़वा कर बंदी ग्रह में डाल दिया था युहन्ना ने हेरो देश से कहा था अपने भाई की पत्नी को रखना तुझे उचित नहीं इसलिए हेरो दियास उससे बैर रखती थी और ये चाहती थी के उसे मरवा डाले परंतु ऐसा ना हो सका क्योंकि हेरो देश युहन्ना को धर्मी और पवित्र पुरुष जानकर उससे डरता था और उसे बचाय रखता था और उसकी सुनकर बहुत घबराता था पर आनंद से सुनता था और ठीक अवसर पर जब हेरो देश ने अपने जन्म दिन में अपने प्रधानों और सेना पतियों और गलील के बड़े लोगों के लिए जेवनार की उसी हेरो दियास की बेटी भीतर आई और नाच कर हेरो देश को और उसके साथ बैठने वालों को प्रसंद किया तब राजा ने लड़की से कहा तू जो चाहे उससे मैं मैं तुझे दूँगा उससे शपत खाई मैं अपने आधे राजे तक जो कुछ तू मुझे से मांगेगी तुझे दूँगा उसने बाहर जाकर अपनी माता से पूछा मैं क्या मांगू वो बोली उत्तुरंत राजा के पास भीतर आई और उससे बिनती की मैं चाहती हूँ कि तू अभी उहना बप्तिस्मा देने वाले का सिर एक थाल में मुझे मंगवा दे तब राजा बहुत उदास हुआ परन तु अपनी शपत के कारण और साथ बैठने वालों के कारण उसे टालना न चाहा और राजा ने तुरन एक सिपाही को आग्या दे कर भेजा के उसका सिर काट लाए उसने चेल खाने में जाकर उसका सिर काटा और एक धाल में रखकर लाया और लड़की को दिया और लड़की ने अपनी मा को दिया ये सुनकर उसके चेले आए और उसके शव को उठाकर कब् रखा प्रेरितों ने यीशू के पास इकठे होकर जो कुछ उन्होंने किया और सिखाया था सब उसको बता दिया उसने उनसे कहा तुम आप अलग किसी जंगली स्थान में आकर थोड़ा विश्राम करो क्योंकि बहुत लोग आते जाते थे और उन्हें खाने का आवसर भी नही सब्सक्रों से इकठे होकर वहां पैदल दोड़े और उनसे पहले जा पहुंचे उसने निकल कर बड़ी भीड देखी और उन पर तरस खाया क्योंकि वे उन भेडों के समान थे जिनका कोई रखवाला नहो और वो उन्हें बहुत सी बातें सिखाने लगा जब दिन बहुत ध धल गया तो उसके चेले उसके पास आकर कहने लगे ये सुनसान जगा है और दिन बहुत धल गया है उन्हें विदा कर कि चारों और के गामों और बस्तियों में जाकर अपने लिए कुछ खाने को मोल ले उसने उन्हें उत्तर दिया तुम ही उन्हीं खाने को दो उन्हों ने देखो तुम्हारे पास कितनी रोटियां हैं। उन्होंने मालूम करके कहा पांच और दो मचली भी। तब उसने उन्हें आग्या दी कि सब को हरी घास पर पांती पांती से बैठा दो। चेलों को देता गया कि वे लोगों को परोसें और वे दो मचलीयां भी उन सब में बाट दी। सब खाकर तृप्त हो गए। उन्होंने टुकडों से बारह टोक्रियां भरकर उठाईं। और कुछ मचलीयों से भी। जिन्होंने रोटियां खाईं। वे पांच हजार जब तक कि वो लोगों को विदा करे, वो उन्हें विदा करके पहाड पर प्रार्थना करने को गया, जब सांज हुई तो नाव जील के बीच में थी और वो अकेला भूमी पर था, जब उसने देखा कि वे खेते खेते घबरा गए हैं क्योंकि हवा उनके विरुध थी, तो रात के चौथे पहर के निकट वो जील पर चलते हुए उनके पास आया, और उनसे आगे निकल जाना चाहता था, उन्होंने उसे जील पर चलते देखकर समझा कि वो उठे, और चिला उठे, क्योंकि सब उसे देखकर घबरा गए थे, पर उसने तुरंट उनसे बातें की औ और कहा, धाटस बांदो, मैं हूँ, डरो मत, तब वो उनके पास नाव पर आया, और हवा थम गई, और वे बहुत ही आश्चर्य करने लगे, क्योंकि वे उन रोटियों के विशय में न समझे थे, परंतु उनके मन कठोर हो गए थे, और वे पार उतर कर गन्ने सरत में पहु उसको पहचान कर, आसपास के सारे देश में दोड़े, और बीमारों को खाटों पर डाल कर, जहां जहां समाचार पाया के वो है, वहां वहां लिये फिरे, और जहां कहीं वो गावूं, नगरूं या बस्तियों में जाता था, तो लोग बीमारों को बाजारों में रखकर उस उसने उसे चूते थे, सब चंगे हो जाते थे। सात्मा अध्याय तब फरीशी और कई एक शास्त्री जो यरुशलेम से आये थे, उसके पास इकठे हुए। उन्होंने उसके कई एक चेलों को अशुद्ध अर्थात बिना हात धोए रोटी खाते देखा। फरीशी और सब यहुदी पुर्णियों की रीती पर चलते और जब तक भली भाती हात नहीं धोते तब तक नहीं खाते थे। वे बाजार से आकर जब तक सनान नहीं कर लेते तब तक नहीं खाते थे। बहुत सी और बातें थी जो उनके पास मानने के लिए पहुचाई गई थी जैसे कटोरों और लोटों और तांबे के बरतनों को धोना मांजना उन फरीसियों और शास्त्रियों ने उससे पूछा तेरे चेले क्यों पुर्मियों की रीतों पर नहीं चलते और बिना हाथ धोई रूटी खाते हैं उसने उनसे कहा यशाया ने तुम कपटियों के विशय में बहुत ठीक भविश्यद्वानी की जैसा लिखा है ये लोग होटों से तो मेरा आदर करते हैं पर उनका मन मुझसे दूर रहता है ये व्यर्थ मेरी उपासना करते हैं मनुष्यों की आज्याओं को धर्मो पदेश करके सिखाते हैं तुम परमेश्वर की आज्या को टाल कर मनुष्यों की रीतियों को मानते हो और उसने उनसे कहा, तुम अपनी रीतियों को मानने के लिए परमेश्वर की आग्या कैसी अच्छी तरह टाल देते हो, मुसा ने कहा है कि अपने पिता और अपनी माता का आदर कर, और जो कोई पिता वा माता को बुरा कहे, वो अवश्य मार डाला जाए, परन्तु तुम कहते हो, कि यदि कोई अपने पिता वा माता से कहे, कि जो कुछ तुझे मुझ से लाब पहुँच सकता था, वो कुर्बान अर्थात संकल्प हो चुका, तो तुम उसको उसके पिता या उसकी माता की कुछ सेवा करने नहीं देते, इस प्रकार तुम अपनी रीतियों से, जिने त हेहराया है, परमेशवर का वचन टाल देते हो, और ऐसे ऐसे बहुत से काम करते हो, उसने लोगों को अपने पास बुला कर उनसे कहा, तुम सब मेरी सुनो, और समझो, ऐसी तो कोई वस्तु नहीं, जो मनुश्य में बाहर से समा कर अशुद्ध करे, परन्तु जो वस्तुए मनुश्य के भीतर से निकलती हैं, वे ही उसे अशुद्ध करती हैं, यदि किसी के सुनने के कान हो, तो सुन ले, जब वो भीर के पास से घर में गया, तो उसके चेलों ने इस दृष्टांत के विशय में उससे पूछा, उसने उनसे कहा, क्या तुम भी ऐसे नसमझ हो, क्या तुम नहीं समझते, कि जो वस्तू बाहर से मनुश्य के भीतर जाती है, वो उसे अशुद्ध नहीं कर सकती, क्योंकि वो उसके मन में नहीं, परंतु पेट में जाती है, और संडास में निकल जाती है, ये कहकर उसने सब भोजन वस्तूओं को शुद्ध ठहराया, फिर उसन जो मनुष्य के भीतर से निकलता है, वही मनुष्य को अशुद्ध करता है, क्योंकि भीतर से अर्थात मनुष्य के मन से बुरी चिंता, विविचार, चोरी, हत्या, परस्त्री गमन, लोब, दुष्टता, चल, लुच्पन, कुद्रिष्टी, निंदा, अभिमान और मुर्खत निकलती है, ये सब बुरी बातें भीतर ही से निकलती हैं, और मनुष्य को अशुद्ध करती हैं, फिर वो वहां से उठकर सूर और सैदा के देशों में आया, और एक घर में गया, और चाहता था के कोई ना जाने, परंत वो छिप न सका, और तुरंत एक स्त्री, जिसकी छो युनानी और सूरुफिनी जाती की थी, और उसने उससे बिनती की, मेरी बेटी में से दुष्टात्मा निकाल दे, उसने उससे कहा, पहले लड़कों को त्रिप्त होने दे, क्योंकि लड़कों की रोटी लेकर कुत्तों के आगे डालना उचित नहीं है, उसने उसको उत्तर इस बात के कारण चली जा, दुष्टात्मा तेरी बेटी में से निकल गई है। और उसने अपने घर आकर देखा के लड़की खाट पर पड़ी है और दुष्टात्मा निकल गई है। फिर वो सूर और सैदा के देशों से निकल कर दिक पुलिस देश से होता हुआ गलील की झील पर पहुँचा और लोगों ने एक बहरे को जो हकला भी था उसके पास लाकर उससे बिनती की के अपना हाथ उस पर रखे। तब वो उसको भीड से अलग ले गया और अपनी उंगलियां उसके कानों में डाली और थूक कर उसकी जीब को छुआ और स्वर्ग की ओर देखकर आह भरी और उससे कहा इप्फतह अर्थात खुल जा और उसके कान खुल गए और उसकी जीब की गांट भी खुल गई और वो साफ साफ बोलने लगा तब उसने उन्हें चिताया कि किसी ग्ले कहना परंत जितना उसने उन्हें चिताया उतना ही वे और प्रचार करने लगे और वे बहुत ही आश्चर्य में होकर कहने लगे उसने जो कुछ किया सब अच्छा किया है वे बहरों को सुनने की और उन दिनों में जब फिर बड़ी भीड इकट्थी हुई और उनके पास कुछ खाने को न था तो उसने अपने चेलों को पास बुला कर उनसे कहा मुझे इस भीड पर तरह साता है क्योंकि ये तीन दिन से बराबर मेरे साथ है और उनके पास कुछ भी खाने को नहीं यदी मैं उन्हें भूका घर भीज दूँ तो मार्ग में ठक कर रह जाएंगी क्योंकि इन में से कोई कोई दूर से आए है उसके चेलों ने उसको उत्तर दिया यहाँ जंगल में इतनी रोटी कोई कहा से लाए कि ये तृप्त हों उसने उनसे पूछा तुमारे पास कितनी रोटिया है उन्होंने कहा सात तब उसने लोगों को भूमी पर बैठने की आग्या दी और वे सात रोटियां ली और देता गया कि उनके आगे रखें और उन्होंने लोगों के आगे परोश दिया उनके पास थोड़ी सी छोटी मचलियां भी थी और उसने धन्यवाद करके उन्हें भी लोगों के आगे रखने की आग्या दी सो वे खाकर तिर्प्त हो गए और शेश टुकडों के साथ टोकरे भर कर उठाए और लोग चार हजार के लगभग थे और उसने उनको विदा किया और वो तुरंथ अपने चेलों के साथ नाव पर चढ़कर दलमनूता देश को चला गया फिर फरीसी निकल कर उससे वाद विवात करने लगे और उसे जाचने के लिए उससे कोई स्वरगीय चिन्ह मांगा उसने अपनी आत्मा में आह भर कर कहा इस समय के लोग क्यों चिन ढूणते हैं मैं तुमसे सच कहता हूँ कि इस समय के लोगों को कोई चिन नहीं दिया जाएगा और वो उन्हें छोड़कर फिर नाव पर चढ़ गया और पार चला गया और वे रोटी लेना भूल गये थे और नाव में उनके पास एक ही रोटी थी और उसने उन्हें चिताया के देखो फरीशियों के खमीर और हेरोदेश के खमीर से चौकस रहो वे आपस में विचार कर कहने लगे हमारे पास रोटी नहीं है ये जानकर यीशु ने उनसे कहा तुम क्यूं आपस में ये विचार कर रहे हो कि हमारे पास रोटी नहीं क्या अब तक नहीं जानते और नहीं समझते क्या तुम्हारा मन कठोर हो गया है क्या आँखें रखते हुए भी नहीं देखते और कान रखते हुए भी नहीं सुनते और तुम्हें स्मरण नहीं कि जब मैंने पाँच हजार के लिए पाँच रोटी तोड़ी थी तो तुमने तुकडों की कितनी टोकरियां भरकर उठाई उन्हों ने उससे कहा बारा टोकरियां और जब चार के लिए साथ रोटी तोड़ी थी तो तुमने तुकडों के कितने टोकरे भरकर उठाई थे उन्हों ने उससे कहा उसने उनसे कहा क्या तुम अब तक नहीं समझते और वे बैट सैदा में आए और लोग एक अंधे को उसके पास ले आए और उससे बिनती की कि उसको चुए वो उस अंधे का हाथ पकड़ कर उसे गाव के बाहर ले गया और उसकी आँखों में थूक कर उस पर हाथ रखे और उससे पूछा क्या तु कुछ देखता है उसने आँख उठा कर कहा मैं मनुश्यों को देखता हूँ क्योंकि वो मुझे चलते हुए दिखाई देते हैं जैसे पेड तब उसने फिर दोबारा उसकी आँखों पर हाथ रखे और उसने ध्यान से देखा और चंगा हो गया और सब कुछ साफ साफ देखने लगा और उसने ये कहकर उसे घर भेजा कि इस गाओं के भीतर पाओं भी न रखना यीशु और उसके चेले कैसरिया फिलिपी के गाओं में चले गए और मार्ग में उसने अपने चेलों से पूछा लोग मुझे क्या कहते हैं उन्होंने उत्तर दिया योहन्ना बबतिस्मा देने माला पर कोई एलिया और कोई भवि ही कहते हैं उसने उनसे पूछा परन्तु तुम मुझे क्या कहते हो पत्रस ने उसको उत्तर दिया तू मसी है तब उसने उन्हें चिता कर कहा मेरे विशय में ये किसी से न कहना और वो उन्हें सिखाने लगा कि मनुष्य के लिए अवश्य है कि वो बहुत दुख उठाए औ और पुर्निये और महायाजक और शास्त्री उसे तुछ समझ कर मार डाले और वो तीन दिन के बाद जी उठे। उसने ये बात उनसे साफ साफ कहती। इस पर पत्रस उसे अलग ले जाकर जड़कने लगा। परंतु उसने फिर कर और अपने चेलों की ओर देख कर पत्रस को जड़क कर कहा। परंतु उठाकर मेरे पीछे हो ले। क्योंकि जो कोई अपना प्राण बचाना चाहे वो उसे खोएगा। पर जो कोई मेरे और सूसमाचार के लिए अपना प्राण खोएगा वो उसे बचाएगा। यदि मनुष्य सारे जगत को प्राप्त करे और अपने प्राण की हानी उठाए तो उसे क्या लाब होगा। और मनुष्य अपने प्राण के बदले क्या देगा। जो कोई इस व्यभिचारी और पापी जाती के बीच मुझसे और मेरी बातों से लज जाएगा। मनुष्य का पुत्र भी जब वो पवित्र दूतों के साथ अपने पिता की महिमा सहित आएगा। तब उससे लज जाएगा। और उसने उनसे कहा। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जो यहां खड़े हैं उनमें से कोई कोई ऐसे हैं कि जब तक परमेश्वर के राज्य को सामर्थ सहित आया हुआ न देख लें तब तक मृत्यू का स्वाद कदापी न चकेंगे। छै दिन के बाद यीशू ने पत्रस, याकूब और युहन्ना को साथ लिया और उन्हें एकांत में किसी उंचे पहाड पर ले गया और उनके सामने उसका रूप बदल गया। और उसका वस्त्र ऐसा चमकने लगा और यहां तक अती उजवल हुआ कि प्रत्वी पर कोई भी धोबी वैसा उजवल नहीं कर सकता। और उन्हें मूसा के साथ एलिया दिखाई दिया। और वे यीशू के साथ बातें करते थे। इस पर पत्रस ने यीशू से कहा। हे रब्बे हमारा यहां रहना अच्छा है इसलिए हम तीन मंडब बनाएं एक तेरे लिए एक मूसा के लिए और एक एलिया के लिए। क्योंकि वो नहीं जानता था के क्या कहे क्योंकि वे बहुत डर गए थे। तब एक बादल ने उन्हें च्छा लिया और उस बादल में से ये शब्द निकला। ये मेरा प्रियपुत्र है। उसकी सुनो। तब उन्होंने एका एक चारों ओर द्रिष्टी की और ये शू को छोड़ अपने साथ और किसी को न पाया। पहार से उतरते हुए उसने उन्हें आग ग्या दी। जब तक मनुष्य का पुत्र मरे हुओ में से जी न उठे तब तक जो कुछ तुमने देखा है वो किसी से न कहना। उन्होंने इस बात को स्मरण रखा और आपस में वाद विवाद करने लगे। मरे हुओ में से जी उठने का क्या अर्थ है। और उन्होंने उससे पूछा, शास्त्री क्यों कहते हैं कि एलिया का पहले आना अवश्य है। उसने उत्तर दिया, एलिया सचमुच पहले आकर सब कुछ सुधारेगा, परंतु मनुष्य के पुत्र के विशे में ये क्यूं लिखा है, कि वो बहुत दुख उठाएगा और तुछ गिना जाएगा, परंतु मैं तुम से कहता हूँ, एलिया तो आ चुका, और जैसा उसके विशे में लिखा है, उन्होंने जो कुछ चाहा उसके साथ किया, और जब वो चेलों के पास आया, तो देखा कि उनके चारों और बड़ी भीड लगी है, और शास्त्री उनके साथ विवात कर रहे हैं, उसे देखते ही सब बहुत ही आश्चर्य करने लगे, और उसकी और द उत्तर दिया, ये गुरू, मैं अपने पुत्र को जिसमें गूंगी आत्मा समाई है, तेरे पास लाया था, जहां कहीं वो उसे पकड़ती है, वहीं पटक देती, और वो मुह में फेन भरलाता और दात पीसता और सूखता जाता है, मैंने तेरे चिलों से कहा कि वो उसे निक ये सुनकर उसने उत्तर में उनसे कहा, ये अविश्वासी लोगो, मैं कब तक तुम्हारे साथ रहूंगा, और कब तक तुम्हारी सहूंगा, उसे मेरे पास लाओ, तब वे उसे उसके पास ले आए, और जब उसने उसे देखा, तो उस आत्मा ने तुरंत उसे मरोडा, और वो भूमी पर गिरा, और मुह से फेन बहाते हुए लोटने लगा, उसने उसके पिता से पूछा, इसकी ये दशा कब से है, उसने कहा, बचपन से, उसने इसे नाश करने के लिए कभी आग और कभी पानी में गिराया, परंत यदि तू कुछ कर सके, तो हम पर तरस खाकर हमा यीशू ने उससे कहा, यदि तू कर सकता है, ये क्या बात है, विश्वास करने वाले के लिए सब कुछ हो सकता है, बालक के पिता ने तुरंत गिर गिरा कर कहा, ये प्रफू, मैं विश्वास करता हूँ, मेरे विश्वास का उपाएकर, जब यीशू ने देखा कि लोग द पहरी आत्मा, मैं तुझे अग्या देता हूँ, उसमें से निकला और उसमें फिर कभी प्रवेश्ट न कर। तब वो चिला कर और उसे बहुत मरोर कर निकलाई और बालक मरा हुआ सा हो गया। यहां तक के बहुत लोग कहने लगे के वो मर गया। परंत यीश्यू ने उसका हाथ पकड़ कर उसे उठाया और वो खड़ा हो गया। जब वो घर में आया, तो उसके चेलों ने एकांत में उससे पूछा। हम उसे क्यों न निकाल सके। उसने उनसे कहा, यह जाती, बिना प्रार्थना, किसी और उपाय से नहीं निकल सकती। फिर वे वहां से चले, और गलील में होकर जा रहे थे, और वो नहीं चाहता था कि कोई जाने। क्योंकि वो अपने चेलों को उपदेश देता, और उनसे कहता था कि मनुष्य का पुत्र मनुष्यों के हाथ में पकड़वाया जाएगा, और वे उसे मार डालेंगे, और वो मरने के तीन दिन बाद जी उठेगा। पर ये बात उनकी समझ में नहीं आई, और वे उसे पूछने से डरते थे। फिर वे कफरन हूम में आए, और घर में आकर उसने उनसे पूछा, रास्ते में तुम किस बात पर विवाद करते थे। वे चुप रहे, क्योंकि मार्ग में उन्होंने आपस में ये वाद विवाद किया था, कि उनमें बड़ा कौन है, तब उसने बैठ कर बारहूं को बुलाया, और उनसे कहा, यदि कोई बड़ा होना चाहे, तो सबसे छोटा और सबका सेवक बने। और उसने एक बालक को लेकर उनके बीच में खड़ा किया, और उसे गोद में लेकर उनसे कहा, जो कोई मेरे नाम से, ऐसे बालकों में से, किसी एक को भी ग्रहन करता है, वो मुझे ग्रहन करता है, और जो कोई मुझे ग्रहन करता है, वो मुझे नहीं, वरन मेरे भेजने वाले को ग्रहन करता है। तब युहन्ना ने उससे कहा, हे गुरू, हमने एक मनश्य को तेरे नाम से दुष्टात्माओं को निकालते देखा, और हम उसे मना करने लगे, क्योंकि वो हमारे पीछे नहीं हो लेता था। येशु ने कहा, उसको मत मना करो, क्योंकि ऐसा कोई नहीं, जो मेरे नाम से सामर्थ का काम करे, और जल्दी से मुझे बुरा कह सके, क्योंकि जो हमारे विरोद में नहीं, वो हमारी ओर है, जो कोई एक कटोरा पानी तुम्हें इसलिए पिलाए, कि तुम मसीह के हो, तो मैं सच कहता हूँ, कि वो अपना प्रतीफल किसी रीति से नखोएगा, पर जो कोई छोटों में से, जो मुझे पर विश्वास करते हैं, किसी को ठोकर खिलाए, तो उसके लिए भला ये है, कि एक बड़ी चक्की का पाट उसके गले में लटकाया जाए, और वो समुद्र में डा दिया जाए, यदि तेरा हाथ तुझे ठोकर खिलाए, तो उसे काट डाल, तुंडा होकर जीवन में प्रवेश करना, तेरे लिए इससे भला है, कि दो हाथ रहते हुए, नरक के बीच उस आग में डाला जाए, जो कभी बुझने की नहीं, और यदि तेरा पाउं तुझे ठ ठोकर खिलाए, तो उसे काट डाल, लंगडा होकर जीवन में प्रवेश करना, तेरे लिए इससे भला है, कि दो पाउं रहते हुए, नरक में डाला जाए, और यदि तेरी आँख तुझे ठोकर खिलाए, तो उसे निकाल डाल, काना होकर परमेश्वर के राज्य में प्रवे क्योंकि हर एक जन्द आग से नमकीन किया जाएगा, नमक अच्छा है, पर यदि नमक की नमकीनी जाती रहे, तो उसे किस से स्वादित करोगे, अपने में नमक रखो, और आपस में मेल मिलाप से रहो. दस्माध्याए मुसा ने त्याग पत्र लिखने और त्यागने की आग्या दी है, येश्व ने उनसे कहा, तुम्हारे मन की कट्गोरता के कारण, उसने तुम्हारे लिए ये आग्या लिखी, पर सृष्टी के आरंब से परमेश्वर ने नर और नारी करके उनको बनाया है, इस कारण मनुष्य अपने माता पिता से अलग होकर अपनी पत्नी के साथ रहेगा, और वे दोनों एक तन होंगे, इसलिए अब दो नहीं पर एक तन है, इसलिए जिसे परमेश्वर ने जोड़ा है, उसे मनुष्य अलग न करे। और घर में चेलों ने इसके विशय में उससे फिर पूछा, उसने उनसे कहा, जो कोई अपनी पत्नी को त्याक कर दूसरी से ब्याह करे, तो वो उस पहली के विरोध में विविचार करता है, और यदि पत्नी अपने पती को छोड़ कर दूसरे से ब्याह करे, तो वो शेलों ने उनको डाटा, येशू ने ये देख कृध्ध होकर उनसे कहा, बालकों को मेरे पास आने दो और उन्हें मना न करू, क्योंकि परमेश्वर का राज्य हैसों ही का है, मैं तुमसे सच कहता हूँ, जो कोई परमेश्वर के राज्य को बालक की नाई ग्रहन न करे, वो उसमें कभी प्रवेश करने न पाएगा, और उसने उन्हें गोध में लिया, और उन पर हाथ रखकर उन्हें आशिश दी, और जब वो निकल कर मार्ग में जाता था, तो एक मनुष्य उसके पास दोड़ता हुआ आया, और उसके आगे घुटने टेक कर उससे पूछा, हे उत्तम गुरू, अनन्त जीवन का अधिकारी होने के लिए मैं क्या करूँ? येशु ने उससे कहा, तू मुझे उत्तम क्यूं कहता है, कोई उत्तम नहीं, केवल एक अर्थात परमेश्वर, तू आज्याओं को तो जानता है, हत्या न करना, वेविचार न करना, चोरी न क जूटी गवाही न देना, चल न करना, अपने पिता और अपनी माता का आदर करना, उसने उससे कहा, हे गुरू, इन सब को मैं लड़कपन से मानता आया, येशु ने उस पर द्रिश्टि की, और उसके हदय में प्रेम उमणाया, तब उससे कहा, तुझ में एक बात की घटी है, जा, जो कुछ तेरा है, उसे बेच कर कंगालों को दे, और तुझे स्वर्ग में धन मिलेगा, और आकर मेरे पीछे हो ले, इस बात से उसके चहरे पर उदासी झा गई, और वो शोक करता हुआ चला गया, क्योंकि वो बहुत धनी था, येशु ने चारों और देखकर, अ कैसा कठिन है, चेले उसकी बातों से अचम्भित हुए, इस पर येशु ने फिर उनसे कहा, ये बाल को जो धन पर भरोसा रखते हैं, उनके लिए परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करना कैसा कठिन है, परमेश्वर के राज्य में धनवान के प्रवेश करने से, उंट क सुईल के नाके में से निकल जाना सहज है फिर बहुत ही चकित होकर आपस में कहने लगे तो फिर किसका उधार हो सकता है येशु ने उनकी ओर देख कर कहा मनुश्यों से तो ये नहीं हो सकता परंतु परमेश्वर से हो सकता है क्योंकि परमेश्वर से सब कुछ हो सकता है पत्रस उससे कहने लगा देख हम तो सब को छोड़कर तेरे पीछे हो लिये हैं येशु ने कहा मैं तुमसे सच कहता हूँ ऐसा कोई नहीं जिसने मेरे और सू समचार के लिए घर या भाईयों या बहिनों या माता या पिता या लड़के वालों या खेतों को छोड़ दिया हो और अब इस समय सौ गुना न पाए घरों और भाईयों और बहिनों और माताओं और लड़के वालों और खेतों को पर उपद्रव के साथ और पर लोक में अनंत जीवन पर बहुतेरे जो पहले हैं पिछले होंगे और जो पिछले हैं वे पहले होंगे और वे यरुशलेम को जाते हुए मार्ग में थे और यिशू उनके आगे आगे जा रहा था और वे अचंभा करने लगे और जो उसके पीछे पीछे चलते थे डरने लगे तब वो फिर उन बारहूं को लेकर उनसे वे बातें कहने लगा जो उस पर आने वाली थी उसने कहा देखो हम यरुशलेम को जाते हैं और मनुश्य का पुत महायाजकों और शास्त्रियों के हाथ पकड़वाया जाएगा और वे उसको घात के योग्य ठहराएंगे और अन्य जातियों के हाथ में सौपेगे और वे उसको थटों में उड़ाएंगे और उस पर थूकेंगे और उसे कोड़े मारेंगे और उसे घात करेंगे और तीन दिन के बाद वो जी उठेगा तब जबती के पुत्र याकूब और युहन्ना ने उसके पास आकर कहा ए गुरू, हम चाहते हैं कि जो कुछ हम तुछ से मांगे, वही तु हमारे लिए करे उसने उनसे कहा तुम क्या चाहते हो, कि मैं तुमारे लिए करूँ उन्हों ने उससे कहा हमें ये दे कि तेरी महिमा में हमें से एक तेरे दाहिने और दूसरा तेरे बाएं बैठे येशू ने उनसे कहा तुम नहीं जानते कि क्या मांगते हो जो कटोरा मैं पीने पर हूँ क्या पी सकते हो और जो बबतिस्मा मैं लेने पर हूँ क्या ले सकते हो उन्हों ने उससे कहा हमसे हो सकता है इशु ने उनसे कहा जो कटोरा मैं पीने पर हूँ तुम पियोगे और जो बबतिस्मा मैं पर लेने पर हूँ उसे लोगे पर जिनके लिए तैयार किया गया है उन्हें छोड़ और किसी को अपने दहिने और अपने बाएं बिठाना मेरा काम नहीं ये सुनकर दसों याकूब और युहन्ना पर रिसी आने लगे येशु ने उनको पास बुला कर उनसे कहा तुम जानते हो कि जो अन्य जातियों के हाकिम समझे जाते हैं वे उन पर प्रभुता करते हैं और उनमें जो बड़े हैं उन पर अधिकार जताते हैं पर तुम में ऐसा नहीं है वरन जो कोई तुम में बड़ा होना चाहे वो तुम्हारा सेवक बने और जो कोई तुम में प्रधान होना चाहे वो सब का दास बने क्योंकि मनुष्य का पुत्र इसलिए नहीं आया कि उसकी सेवा टहल की जाए पर इसलिए आया कि आप सेवा टहल करे और बहुतों की छुड़ोती के लिए अपना प्राण दे और वे जरीहों में आये और जब वो और उसके चेले और एक बड़ी भीड जरीहों से निकलती थी तो तिमाई का पुत्र बरतिमाई एक अंधा भिखारी सड़क के किनारे बैठा था वो ये सुनकर के येशु नासरी है पुकार पुकार कर कहने लगा तब येशु ने टहर कर कहा उसे बुलाओ और लोगों ने उस अंधे को बुला कर उससे कहा धाडस बांद, उठ, वे तुझे बुलाता है वो अपना कपड़ा फेंग कर शीघ्र उठा और यीशू के पास आया इस पर यीशू ने उससे कहा तु क्या चाहता है कि मैं तेरे लिए करूँ अंधे ने उससे कहा ए रब्बी, ये कि मैं देखने लगू यीशू ने उससे कहा चला जा, तेरे विश्वास ने तुझे जंगा कर दिया है वो तुरंट देखने लगा और मार्ग में उसके पीछे हो लिया जब वे यरुशलेम के निकट, जैतून पहार पर बैत फगे और बैत नियाह के निकट आये तो उसने अपने चेलों में से दो को ये कहकर भेजा अपने सामने के गाउं में जाओ और उसमें पहुशते ही एक गधी का बच्चा जिस पर कभी कोई नहीं चड़ा, बंधा हुआ तुम्हें मिलेगा, उसे खोल लाओ यदि तुमसे कोई पूछे ये क्यूं करते हो, तो कहना प्रभू को इसका प्रयोजन है और वो शिग्र उसे यहां भेज देगा उन्होंने जाकर उस बच्चे को बाहर द्वार के पास चौक में बंधा हुआ पाया वे उसे खोलने लगे, जो लोग वहां खड़े थे, उन्में से कुछ कहने लगे ये क्या करते हो, गधही के बच्चे को क्यों खोलते हो उन्होंने जैसा यीशू ने कहा था, वैसा ही उनसे कह दिया तब उन्होंने उन्हें जाने दिया और उन्होंने बच्चे को यीशू के पास लाकर उस पर अपने कपड़े डाले और वो उस पर बैठ गया और बहतोंने अपने कपड़े मार्ग में बिछाए और औरोंने खेतों में से डालियां काट काट कर फैला दी और जो उसके आगे आगे जाते और पीछे पीछे चले आते थे पुकार पुकार कर कहते जाते थे और वो यरुशलेम पहुँचकर मंदिर में आया और चारों और सब वस्तूं को देखकर बारहूं के साथ बैतनियाह गया क्योंके सांज हो गई थी दूसरे दिन जब वे बैतनियाह से निकले तो उसको भूख लगी और वो दूर से अंजीर का एक हरा पेर देखकर निकट गया कि क्या जाने उसमें कुछ पाए पर पत्तों को छोड़ कुछ न पाया क्योंके फल का समय न था इस पर उसने उससे कहा अब से कोई तेरा फल कभी न खाए उसके चेले ये सुन रहे थे फिर वे यरुशलेम में आये और वो मंदिर में गया और वहां जो लेंदें कर रहे थे उन्हें बाहर निकालने लगा सराफों के पीड़े और कबूतर के बेचने वालों की चौकिया उलटती और मंदिर में से होकर किसी को बरतन लेकर आने जाने ना दिया और उसने उपदेश करके उनसे कहा क्या ये नहीं लिखा है कि मेरा घर सब जातियों के लिए प्रार्थना का घर कहलाएगा पर तुमने इसे डाकूओं की खोह बना दी है ये सुनकर महायाजक और शास्त्री उसके नाश करने का आवसर ढूंडने लगे परंतु उससे डरते थे क्योंके सब लोग उसके उपदेश से चकित होते थे और प्रती दिन सांज होते ही वो नगर से बाहर जाया करता था भोर को जब वे उधर से जा रहे थे तो उन्होंने उस अंजीर के पेड़ को जड़ तक सूखा हुआ देखा पत्रस को वो बात स्मरन आई और उसने उससे कहा हे रब्बी देख ये अंजीर का पेड़ जिसे तूने श्राब दिया था सूख गया है ये शू ने उसको उत्तर दिया परमेश्वर पर विश्वास रखो मैं तुमसे सच कहता हूँ जो कोई इस पहाड से कहे तू उखड़ जा और समुद्र में जापड़ और अपने मन में संदेह न करे वरन प्रतीति करे कि जो कहता है वो हो जाएगा तो उसके लिए वही होगा इसलिए मैं तुमसे कहता हूँ जो कुछ तुम प्रार्थना करके मांगो तो प्रतीति कर लो कि तुम्हें मिल गया वो तुमारे लिए हो जाएगा और जब कभी तुम खड़े हुए प्रार्थना करते हो और यदी तुम्हारे मन में किसी की ओर से कुछ विरोध हो तो क्षमा करो कि तुम्हारा स्वर्गिय पिता भी तुम्हारे अपराद क्षमा करे और यदी तुम क्षमा न करो तो तुम्हारा पिता भी जो स्वर्ग में है तुम्हारा अपराद क्षमा न कर वे फिर यरुशलेम में आये और जब वो मंदिर में टहल रहा था तो महायाजक, शास्त्री और पुर्णिये उसके पास आकर पूछने लगे तू ये काम किस अधिकार से करता है? ये अधिकार तुझे किस ने दिया है? कि तू ये काम करे? ये शू ने उनसे कहा, मैं भी तुमसे एक बात पूछता हूँ, मुझे उत्तर दो, तो मैं तुम्हें बताऊंगा कि ये काम किस अधिकार से करता हूँ, युहन्ना का पप्तिस्मा क्या स्वर्ग की ओर से था, या मनुश्यों की ओर से था, मुझे उत्तर दो तब वे आपस में विवाद करने लगे के, यदी हम कहें सुर की ओर से, तो वो हमसे कहेगा, फिर तुमने उसकी प्रतिती क्यों ना की? और यदी कहें मनुश्य की ओर से, तो हमें भीड का डर है, क्योंकि वे सब यहुन्ना को भाविश्य दुपता जानते हैं, सो उन्होंने यीशु को उत्तर दिया, हम नहीं जानते, यीशु ने उनसे कहा, मैं भी तुमको नहीं बताता कि ये काम किस अधिकार से करता हूँ, उनसे बातें करने लगा, किसी मनुश्य ने दाक की बारी लगाई, और उसके चारों और बाड़ा बांधा, और रस का कुंड खोदा, और गुम्मट बनाया, और किसानों को उसका ठीका देकर वो पर देश चला गया, फल के मौसम में उसने किसानों के पास एक दास को भेजा कि उनसे दाक की बारी के फलों का भाग ले, पर उन्होंने उसे पकड़ कर पीटा, और छूचे हाथ लोटा दिया, उसने एक और दास को उनके पास भेजा, और उन्होंने उसका सिर फोड डाला, और उसका अपमान किया, फिर उसने एक और को भेजा, और उन्होंने उसे मार डाला तब उसने और बहुतों को भेजा उनमें से उन्होंने कितनों को पीटा और कितनों को मार डाला अब एक ही रह गया था अंत में उसने उसे भी उनके पास ये सोचकर भेजा कि वे उसके पुत्र का आदर करेंगे पर उन किसानों ने आपस में कहा यही तो वारिस है आओ ह वो आकर उन किसानों को नाश करेगा और दाख की बारी औरों को दे देगा क्या तुमने पवित्र शास्त्र में ये वचन नहीं पढ़ा कि जिस पत्थर को राज मिस्त्रियों ने निकम्मा ठहराया था वही कोने का सिरा हो गया ये प्रभू की ओर से हुआ और हमारी दृष्टी में अदभुत है तब उन्होंने उसे पकरना चाहा क्योंकि समझ गए थे कि उसने उनके विरोध में ये दृष्टांत कहा पर वे लोगों से डरे और उसे छोड़ कर चले गए तब उन्होंने उसे बातों में फसाने के लिए कई एक फरीसियों और हेरोधियों को उसके पास बहजा उन्होंने आकर उससे कहा हे गुरू हम जानते हैं कि तु सच्चा है और किसी की परवा नहीं करता क्योंकि तु मनुश्यों का मुँद देख कर बात नहीं करता परंतु परमेश्वर का मार सच्चाई से बताता है तो क्या कैसर को कर देना उचित है की नहीं हम दे या न दे उसने उनका कपट जान कर उनसे कहा मुझे क्यूं परखते हो एक दिनार मेरे पास लाओ कि मैं देखूं वे ले आए और उसने उनसे कहा ये मुर्ती और नाम किसका है उन्होंने कहा कैसर का यीशू ने उनसे कहा जो कैसर का है वो कैसर को दो और जो परमेश्वर का है वो परमेश्वर को दो तब वे उस पर बहुत अचंभा करने लगे फिर सदूकियों ने भी जो कहते हैं कि मरे हुओ का जी उठना है ही नहीं उसके पास आकर उससे पूछा हे गुरू मुसा ने हमारे लिए लिखा है कि यदि किसी का भाई बिना संतान मर जाए और उसकी पत्नी रह जाए तो उसका भाई उसकी पत्नी को ब्याह ले और अपने भाई के लिए वंशुत्पन करे साथ भाई थे पहला भाई ब्याह करके बिना संतान मर गया दूसरे भाई ने उस इस्तरी को ब्याह लिया और बिना संतान मर गया और वैसे ही तीसरे ने भी और सातों से संतान ना हुई सब के पीछे वो इस तरी भी मर गई सो जी उठने पर वो उन में से किस की पतनी होगी क्योंकि वो सातों की पतनी हो चुकी थी यीशु ने उनसे कहा क्या तुम इस कारण से भूल में नहीं पड़े हो कि तुम न तो पवित्र शास्त्र ही को जानते हो और न परमेश्वर की सामर्थ को क्योंकि जब वो मरे हुऊं में से जी उठेंगे तो उन में ब्याहशादी नहोगी पर स्वर्ग में दूतों की नाई होगे मरे हुऊं की जी उठने के विशै में क्या तुमने मुसा की पुस्तक में जाड़ी की कथा में नहीं पड़ा, कि परमेश्वर ने उससे कहा, मैं इबराहिम का परमेश्वर और इसहाक का परमेश्वर और याकूब का परमेश्वर हूँ, परमेश्वर मरे हुँओं का नहीं, वरन जीवतों का परमेश्वर है, सो तुम बड़ी भूल में पड़े हो। और शास्त्रियों में से एक ने आकर उन्हें विवाद करते सुना, और ये जानकर के उसने उन्हें अच्छी रीती से उत्तर दिया, उससे पूछा, सबसे मुख्य आग्या काउन सी है? ये इशु ने उसे उत्तर दिया, सब आग्याओं में से ये मुख्य है, हे इसराइल सुन, प्रभू हमारा परमेश्वर एक ही प्रभू है, और तू प्रभू अपने परमेश्वर से, अपने सारे प्राण से, और अपनी सारी बुद्धी से, और अपनी सारी शक्ती से प्रेम और दूसरी ये है कि तू अपने पडोसी से अपने समान प्रेम रखना, इससे बड़ी और कोई आज्या नहीं, शास्त्री ने उससे कहा, ए गुरू, बहुत ठीक, तूने सच कहा के वो एक ही है और उसे छोड़ और कोई नहीं, और उसे सारे मन और सारी बुद्धी और सारी प्राण और सारी शक्ती के साथ प्रेम रखना, और पडोसी से अपने समान प्रेम रखना, सारे होमों और बलीदानों से बढ़ कर है, जब यीशु ने देखा कि उसने समझ से उत्तर दिया तो उसने कहा तू परमेश्वर के राज्य से दूर नहीं और किसी को फिर उससे कुछ पूछने का साहस ना हुआ फिर यीशु ने मंदिर में उपदेश करते हुए ये कहा शास्तरी क्यों कहते हैं कि मसीय दाउद का पुत्र है दाउद ने आप ही पवित्र आत्मा में होकर कहा है प्रभू ने मेरे प्रभू से कहा मेरे दहिने बैट जब तक कि मैं तेरे बैरियों को तेरे पावों की पीड़ी न कर दूँ दाउद तो आप ही उसे प्रभू कहता है फिर वो उसका पुत्र कहां से ठहरा। और भीर के लोग उसकी आनंद से सुनते थे। उसने अपने उप्देश में उनसे कहा। शास्त्रियों से चौकस रहो। जो लंबे वस्त्र पहिने हुए फिरना। और बाजारों में नमस्कार। और आराधनालेयों में मुख्य मुख्य आसन और जेवनारों में मुख्य मुख्य स्थान भी चाहते हैं। वो विद्वाओं के घरों को खा जाते हैं। और दिखाने के लिए बड़ी देर تक प्रार्थना करते रहते हैं। ये अधिक दंड पाएंगे। और वो मंदिर के भंडार के सामने बैठ कर देख रहा था, कि लोग मंदिर के भंडार में किस प्रकार पैसे डालते हैं, और बहुत धनवानों ने बहुत कुछ डाला, इतने में एक कंगाल विध्वा ने आकर दो दमडियां जो एक पैसे के बराबर होती हैं डाली, तब उसने अपने चेलों को पास पुला कर उनसे कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ, मंदिर के भंडार में डालने वालों में से, इस कंगाल विध्वा ने सबसे बढ़कर डाला है, क्योंकि सबने अपने धन की बढ़ती में से डाला है, परन्तु इसने अपनी घटी में से, जो कुछ उस अर्थात अपनी सारी जीवी का डाल दी है। तेरवां अध्याय जब वो मंदिर से निकल रहा था, तो उसके चेलों में से एक ने उससे कहा, हे गुरु, देख, कैसे कैसे पत्थर और कैसे कैसे भवन है। येशु ने उससे कहा, क्या तुम ये बड़े बड़े भवन देखते हो, यहाँ पत्थर पर पत्थर भी बचा न रहेगा, जो धाया न जाएगा। जब वो जैतून के पहाड पर मंदिर के सामने बैठा था, तो पत्रस और याकूब और युहन्ना और अंद्रियास ने अलग जाकर उससे पूछा, हमें बता कि ये बातें कब होंगी, और जब ये सब बातें पूरी होने पर होंगी, उस समय का क्या चिन होगा। येशु उनसे कहने लगा, चौकस रहो कि कोई तुम्हें न भर्माए, बहुतेरे मेरे नाम से आकर कहेंगे, मैं वही हूँ और बहुतों को भर्माएंगे, और जब तुम लडाईयां और लडाईयों की चर्चा सुनो, तो न घबराना, क्योंकि इनका होना अवश्य है, परन्तु उस समय अन्त न होगा, क्योंकि जाती पर जाती और राज्य पर राज्य चड़ाई करेगा, और हर कहीं भुईडोल होंगे, ये तो पीडाओं का आरंब ही होगा, परन्तु तुम अपने विशय में चौकस रहो, क्योंकि लोग तुम्हें महासभाओं में सौपेंगे, और तुम पंचायतों में बीटे जाओगे, और मेरे कारण हाकिमों और राजाओं के आगे खड़े किये जाओगे, कि उनके लिए गवाही हो, पर अवश्य है कि पहले सूसमाचार सब जातियों में प्रचार किया जाए, जब वे तुम्हें ले जाकर सौपे, तो पहले से चिंता न करना कि हम क्या कहेंगे, जो कुछ तुम्हें उसी घड़ी बताया जाए, वही कहना, क्यूंकि बोलने वाले तुम नहीं, के वाले माता पिता के विरोध में उठकर उन्हें मरवा डालेंगे, और मेरे नाम के कारण सब लोग तुम से बैर करेंगे, पर जो अंत तक धीरज रखेगा, उसी का उद्धार होगा, सु जब तुम उस उजारने वाली घड़ित वस्तु को, जहां उचित नहीं, वहाँ खड़ी देखो, पढ़ने वाला समझ ले, तब जो यहूदियों में हो, वे पहाडों पर भाग जाएं, जो कोठे पर हो, वो अपने घर से कुछ लेने को, नीचे न उत्रे, और न भीतर जाएं, और जो खेत में हो, वो अपना कपड़ा लेने के लिए, पीछे न लोटे, उन दिनों में जो गर्ब वती, और दूध पिलाती होंगी, और प्रार्थना किया करो, कि यह जाडे में न हो, क्योंकि वे दिन ऐसे क्लेश के होंगे, कि स्रिष्टी के आरंब से, जो परमेश्वर ने स्रिजी है, अब तक ना तो हुए, और न फिर कभी होंगी, और यदि प्रभू उन दिनों को न घटाता, तो कोई प्राणी भी न बचता, परन्तु उन चुने हुऊं के कारण, जिनको उसने चुना है, उसने उन दिनों को घटाया है, उस समय यदि कोई तुमसे कहे, देखो, मसीह यहाँ है, या देखो, वहाँ है, तो प्रतीती न करना, क्योंकि जूठे मसीह, और जूठे भविश्चिद वक्ता, उठ खड़े होंगे, और चिन्ध, और अद्भुत काम दिखाएंगी, कि यदि हो सके, तो चुने हुऊं को भी भर्मा दे, पर तुम चौकस रहो, देखो, मैंने, तुम्हे सब बातें पहले ही से कह दी है, उन दिनों में उस क्लेश के बाद, सूरज अंधेरा हो जाएगा, और चांद प्रकाश न देगा, और आकाश से तारा गण गिरने लगेगे, और आकाश की शक्तियां हिलाई जाएगी, तब लोग मनुष्य के पुत्र को, बड़ी सामर्थ और महिमा के साथ, दूतों को भेज कर, प्रिध्वी की इस छोर से, आकाश की उस छोर तक चारों दिशा से, अपने जुने हुए लोगों को इकट्खे करेगा, अंजीर के पेड से ये द्रिश्टांत सीखो, जब उसकी डाली कोमल हो जाती, और पत्ते निकलने लगते हैं, तो तुम जान लेते हो कि ग्रिश्मकाल निकट है, इसी रीती से, जब तुम इन बातों को होते देखो, तो जान लो कि वो निकट है, वरन द्वार ही पर है, मैं तुम से सच कहता हूँ, जब तक ये सब बातें न हो लेंगी, तब तक ये लोग जाते न रहेंगे, आकाश और प्रिथ्वी डल जाएंगे, परन्तु मेरी बातें कभी न डलेंगी, उस दिन या उस घड़ी के विशय में, कोई नहीं जानता, न स्वर्ग के दूथ और न पुत्र, परन्तु केवल पिता, देखो, जागते और प्रार्थना करते रहो, क्योंकि तुम नहीं जानते, कि वो समय कब आएगा, ये उस मनुष्य की सी दशा है, जो परदेश जाते समय, अपना घर छोड़ जाए, और अपने दासों को अधिकार दे, और हर एक को उसका काम जता दे, और द्वारपाल को जागते रहने की आग्या दे, इसलिए जागते रहो, क्योंकि तुम नहीं जानते, कि घर का स्वामी कब आएगा, सांज को, या आधिरात को, या मुर्ग के बांग देने के समय, या भोर को, ऐसा नहो कि वो अचानक आकर तुम्हें सोते पाए, जो मैं तुम से कहता हूँ, वही सब से कहता हूँ, जागते रहो, चौधमा अध्याय दो दिन के बाद, फसह और अखमीरी रोटी का पर्व होने वाला था, महायाजक और शास्त्री इस बात की खोज में थे, कि उसे किस प्रकार चल से पकड़ कर मार डालें, परंतु कहते थे के, पर्व के दिन नहीं, कहीं ऐसा ना हो, के लोगों में भल्वा मचे, जब वो बैत नियाह में, शमौन कोड़ी के घर भोजन करने बैठा हुआ था, तब एक स्त्री, संग मरमर के पात्र में, जटा मासी का बहुमूल्य शुद्ध इत्र लेकर आई, और पात्र तोड़ कर, इत्र को उसके सिर पर उंडेला, कुछ लोग अपने मन में रिसिया कर कहने लगे, इस इत्र को क्यों सत्यानाश किया गया, क्योंकि ये इत्र तो तीन सो दिनार से अधिक मुल्ले में बेज कर, कंगालों को बाटा जा सकता था, और वे उसको जड़कने लगे, ये इशु ने कहा, उसे छोड़ दो, उसे क्यों सताते हो, उसने तो मेरे साथ भलाई की है, कंगाल तुम्हारे साथ सदा रहते हैं, तुम जब चाहो, तब उनसे भलाई कर सकते हो, पर मैं तुम्हारे साथ सदा न रहूंगा, जो कुछ वो कर सकी उसने किया है उसने मेरे गाड़े जाने की तैयारी में पहले से मेरी देह पर इत्र मला है मैं तुमसे सच कहता हूँ सारे जगत में जहां कहीं सुसमाचार प्रचार किया जाएगा वहां उसके इस काम की चर्चा भी उसके स्मरण में की जाएगी तब यहूदा इस करियोती जो बारह में से एक था महायाजगों के पास कया कि उसे उनके हाथ पकड़वा दे वे ये सुनकर आनंदित हुए और उसको रुपए देना स्वीकार किया और वो ये अवसर ढूंदने लगा कि उसे किसी प्रकार पकड़वा दे अखमीरी रोटी के पर्व के पहले दिन जिसमें वे फसह का बलिदान करते थे उसके चेलों ने उससे पूछा तु कहा चाहता है कि हम जाकर तेरे लिए फसह खाने के तयारी करें? उसने अपने चेलों में से दो को ये कहकर भेजा नगर में जाओ और एक मनुष्य जल का घड़ा उठाए हुए तुम्हें मिलेगा उसके पीछे हो लेना वो जिस घर में जाए उस घर के स्वामी से कहना गुरू कहता है मेरी पाहुन शाला जिसमें मैं अपने चेलों के साथ फसह खाऊं कहां है? वो तुम्हें एक सजी सजाई और तयार की हुई बड़ी अटारी दिखा देगा वहां हमारे लिए तयारी करो सो चेले निकल कर नगर में आये और जैसा उसने उनसे कहा था वैसा ही पाया और फसह तयार किया जब सांज हुई तो वो बारहों के साथ आया और जब वे बैठे भोजन कर रहे थे तो यीशु ने कहा मैं तुमसे सच कहता हूँ, तुम में से एक, जो मेरे साथ भोजन कर रहा है, मुझे पकडवाएगा। उन पर उदासी छा गई, और वे एक-एक करके उससे कहने लगे, क्या, वो मैं हूँ? उसने उनसे कहा, वो बारहों में एक है, जो मेरे साथ थाली में हाथ डालता है, मनुष्य का पुत्र, तो जैसा उसके विशय में लिखा है, जाता ही है, परन्तु उस मनुष्य पर हाए, जिसके द्वारा मनुष्य का पुत्र पकडवाया जाता है, यदि उस मनुष्य का जन्म ही न होता तो उसके लिए भला होता और जब वे खा ही रहे थे तो उसने रोटी ली और आशिश मांग कर तोड़ी और उन्हें दी और कहा लो ये मेरी देर है फिर उसने कटोरा लेकर धन्यवाद किया और उन्हें दिया और उन सब ने उसमें और उसने उनसे कहा, ये वाचा का मेरा वो लोहू है, जो बहुतों के लिए बहाया जाता है, मैं तुमसे सच कहता हूँ, गाक का रस, उस दिन तक फिर कभी न पियूँगा, जब तक परमेश्वर के राज्ज में नया न पियूँँँ। फिर वे भजन गाकर बाहर चैतून के पहाड पर गए, तब ये शुने उनसे कहा, तुम सब ठोकर खाओगे, क्योंकि लिखा है, मैं रखवाले को मारूंगा, और भेड तितर बितर हो जाएंगी, परन्तु मैं अपने ची उठने के बाद, तुमसे पहले गलील को जाओंगा। पत्रस ने उससे कहा, यदि सब ठोकर खाएं तो खाएं, पर मैं ठोकर नहीं खाओंगा। ये शुने उससे कहा, मैं तुझसे सच कहता हूँ, आज ही इसी रात मुर्गे के दो बार बांग देने से पहले, तू तीन बार मुझसे मुकर जाएगा। पर उसने और भी जोर दे कर कहा, यदि मुझे तेरे साथ मरना भी पड़े, तो भी तेरा इंकार कभी न करूँगा। इसी प्रकार और सबने भी कहा, फिर वे गत समने नाम एक जगह में आए, और उसने अपने चेलों से कहा, यहां बैठे रहो, जब तक मैं प्रार्थना कर और वो पत्रस और याकूब और युहन्ना को अपने साथ ले गया, और बहुत ही अधीर और व्याकुल होने लगा, और उनसे कहा, मेरा मन बहुत उदास है, यहां तक की मैं मरने पर हूँ, तुम यहां ठहरो और जागते रहो, और वो थोड़ा आगे बढ़ा, और भूमी प गिर कर प्रार्थना करने लगा, यदी हो सके तो यह घड़ी मुझे पर सिटल जाए, और गहा, हे अबबा, हे पिता, तुझसे सब कुछ हो सकता है, इस कटोरे को मुझे से हटा ले, तो भी जैसा मैं चाहता हूँ, वैसा नहीं, पर जो तू चाहता है, वही होूँ, फिर वो आया, और उन्हें सोते पाकर पत्रस से कहा, ए शमोन, तु सो रहा है, क्या तू एक घड़ी भी न जाग सका, जागते और प्रार्थना करते रहो, कि तुम परिक्षा में न पड़ो, आत्मा तो तयार है, पर शरीर दुर्बल है, और वो फिर चला गया, और वही बा बात कहकर प्रार्थना की, और फिर आकर उन्हें सोते पाया, क्योंकि उनकी आखें नींद से भरी थी, और नहीं जानते थे कि उसे क्या उत्तर दें, तब तीसरी बार आकर उनसे कहा, अब सोते रहो, और विश्राम करो, बस घड़ी आ पहुँची, देखो मनुष्य का पु पहुचा, वो ये कही रहा था कि यहूदा जो बारहों में से था, अपने साथ महायाजकों और शास्त्रियों और पुर्णियों की ओर से एक बड़ी भीर, तलवारें और लाठियां लिये हुए, तुरंट आ पहुचा, उसके पकड़वाने वाले ने उन्हें ये पता दिया जिसको मैं चूमूँ वही है, उसे पकड़कर यतन से ले जाना, और वो आया, और तुरंट उसके पास जाकर कहा, है रबी, और उसको बहुत चूमा, तब उन्होंने हाथ बढ़ाकर उसे पकड़ लिया, उन्हें से जो बास खड़े थे, एक ने तलवार खीच कर महायाजक क दास पर चलाई और उसका कान उड़ा दिया, येशू ने उनसे कहा, क्या तुम दाकु जानकर मुझे पकड़ने के लिए तलवारे और लाठिया लेकर निकले हो, मैं तो हर दिन मंदिर में तुम्हारे साथ रहकर उपदेश दिया करता था, और तब तुमने मुझे नपकड परंतु ये इसलिए हुआ है, कि पवित्र शास्त्र के बातें फूरी हो, इस पर सब चेले उसे छोड़कर भाग गए, और एक जवान अपनी नंगी देह पर चादर ओढ़े हुए उसके पीछे हो लिया, लोगों ने उसे पकड़ा, पर वो चादर छोड़कर नंगा भाग तब वे येशु को महायाजक के पास ले गए, और सब महायाजक और पुर्निये और शास्त्री उसके यहां इकठे हुए, पत्रस भी दूर ही दूर से उसके पीछे पीछे महायाजक के आंगन के भीतर तक गया, और प्यादों के साथ बैठ कर आग तापने लगा, महायाजक और सारी महासभा येशु के मार डालने के लिए उसके विरोध में गवाही की खोज में थे, पर न मिली, क्योंके बहुत तेरे उसके विरोध में जूठी गवाही दे रहे थे, पर उनकी गवाही एक सी ना थी, तब कितनों ने उठकर उस पर ये जूठी गवाही हमने इसे ये कहते सुना है, कि मैं इस हाथ के बनाए हुए मंदिर को ढ़ा दूँगा, और तीन दिन में दूसरा बनाऊंगा, जो हाथ से ना बनाऊ, इस पर भी उनकी गवाही एक सी ना निकली, तब महायाजक ने बीच में खड़े होकर येशु से पूछा, महायाजक ने उससे फिर पूछा, तू कोई उत्तर नहीं देता, ये लोग तेरे विरोध में क्या गवाही देते हैं, परंतु वो मौन साधे रहा, और कुछ उत्तर ना दिया, महायाजक ने उससे फिर पूछा, क्या तू उस परम धन्य का पुत्र मसी है, येशु ने कहा, हाँ, मैं महायाजक ने अपने वस्तर भार कर कहा, अब हमें गवाहाओं का और क्या प्रियोजन, तुमने ये निंदा सुनी, तुम्हारी क्या राय है, उन सब ने कहा, वो वथर के योग है, वो वथर के योग है, तब तो कोई उस पर थूकने, और कोई उसका मुह धापने, और उसे खुंसे मारने, और उसे कहने लगे, और प्यादों ने उसे लेकर थपड़ माने, जब पत्रस नीचे आंगन में था, तो महायाजक की लौंडियों में से एक वहाँ आई, और पत्रस को आग तापते देखकर, उस पर टक-टकी लगा कर देखा, और कहने लगी, तू भी तो उस नासरी ईशु के साथ था, वो मुकर गया, और कहा, मैं नहीं जानता, और नहीं समझता के तू क्या कह रही है, फिर वो बाहर डेवरी पर गया, और मुर्ग ने बांग दी, वो लौंडी उसे देखकर, उनसे जो पास खड़े थे, फिर कहने लगी, ये उनमे से एक है, परंतु वो फिर मुकर गया, और थोड़ी देर बाद, उन्होंने जो पास खड़े थे, फिर पत्रस से कहा, निश्चे तू उनमें से एक है, क्योंकि तू गलीली भी है, तब वो धिकार देने, और शपत खाने लगा, कि उस मनुष्य को, जिसकी तुम चर्चा करत हो, मैं नहीं जानता, तब तुरंत, दूसरी बार मुर्ग ने बांग दी, पत्रस को वो बात, जो यीश्चु ने उससे कही थी, स्मरण आई, कि मुर्ग के दो बार बांग देने से पहले, तू तीन बार मेरा इनकार करेगा, वो इस बात को सोच कर रोने लगा, और भोर होते ही तुरंत, महायाजकों, पुर्णियों और शास्त्रियों ने, वरंग सारी महासभाने सलाह करके, यीश्चु को बंधवाया, और उसे ले जाकर, पीलातुस के हाथ सौप दिया, पीलातुस ने उससे पूछा, क्या तू यहुद्यों का राजा है? उसने उसको उत्तर दिया, तू आप ही कह रहा है, और महायाजक उस पर बहुत बातों का दोश लगा रहे थे, पीलातुस ने उससे फिर पूछा, क्या तू उत्तर नहीं देता? देखे दुछ पर कितनी बातों का दोश लगाते हैं? येशु ने फिर कुछ उत्तर नहीं दिया, यहां तक कि पीलातुस को बड़ा आश्चर्य हुआ, वो उस पर्व में किसी एक बंधुए को, जिसे वे चाहते थे, उनके लिए छोड़ दिया करता था, वरब्बा नाम का एक मनुष्य, उन वलवाईयों के साथ बंधुआ था जिन्होंने बलवे में हत्या की थी, भीर उपर जाकर उससे बिनती करने लगी, जैसा तु हमारे लिए करता आया है, वैसा ही कर, पीलातुस ने उनको उत्तर दिया, क्या तुम चाते हो कि मैं तुम्हारे लिए यहुदियों के राजा को छोड़ दूँ, क्योंकि वो जानता था कि महायाजकों ने उसे डाह से पकड़वाया था, परन्तु महायाजकों ने लोगों को उभारा, कि वो परअबभा ही को उनके लिए छोड़ दे, ये सुन, पीलातुस ने उनसे फिर पूछा, तो तुम जिसे यहुदियों का राजा कहते हो, उसको मैं क्या करो, वे फिर चिलाए, उसे ग्रूस पर चड़ा दे, पीलातुस ने उनसे कहा, क्यों, इसने क्या बुराई की है, परन्तु वे और भी चिलाए, उसे ग्रूस पर चड़ा दे, तब पीलातुस ने भीड को प्रसंद करने की इच्छा से, बरअबभा को उनके लिए छोड़ दिया, और उसे किले के भीतर के आंगन में ले गए, जो प्रीटोरियून कहलाता है, और सारी पल्तन को बुला लाए, और उन्होंने उसे बैंजनी वस्त्र पहनाया, और काटों का मुकुट घूंत कर उसके सिर पर रखा, और ये कहकर उसे नमस्कार करने लगे, यहूदियों के राजा नमस्कार मौन नाम एक कुरेनी मनुष्य, जो गाव से आ रहा था, उधर से निकला, उन्होंने उसे बेगार में पकड़ा, कि उसका कुरूस उठा ले चलें, और वे उसे कुलगुता नाम जगह पर, जिसका अर्थ खोपडी की जगह है, लाए, और उसे मुर मिला हुआ दाखरस देन कर कि किसको क्या मिले उन्हें बाट लिया, पहर दिन ही चढ़ा था, जब उन्होंने उसको खुरूस पर चढ़ाया, और उसका दोष पत्र लिख कर, उसके उपर लगा दिया गया, यहूदियों का राजा, और उन्होंने उसके साथ दो डाकू एक उसकी दाहिनी और एक उसकी बाई और कुरूस पर चढ़ाए तब धर्म शास्त्र का वो वचन के वो अपराधियों के संग इना गया पूरा हुआ और मार्ग में जाने वाले सिर हिला हिला कर और ये कहकर उसकी निंदा करते थे मंदिर के ढ़ने वाले और तीन दिन में बनाने वाले कुरूस पर से उतर कर अपने आपको बचा ले इसी रीती से महायाजक भी शास्त्रियों समेत आपस में ठट्टे से कहते थे इसने औरों को बचाया और अपने को नहीं बचा सकता इसरायल का राजा मसी अब कुरूस पर से उतर आए कि हम देख कर विश्वास करें और जो उसके साथ कुरूसों पर चड़ाए गए थे वे भी उसकी निंदा करते थे और दोपहर होने पर सारे देश में अंध्यारा चा गया और तीसरे पहर तक रहा तीसरे पहर यिश्व ने बड़े शब्द से पुकार कर कहा इलोई इलोई लमाश भक्तनी जिसका अर्थ ये है ए मेरे परमेश्वर ए मेरे परमेश्वर तूने मुझे क्यों छोड़ दिया जो पास खड़े थे उनमें से कितनों ने ये सुनकर कहा देखो वो एलिया को पुकारता है और एक ने दोड़ कर स्पंज को सिरके में डुबोया और सरकंडे पर रखकर उसे चुसाया और कहा ठहर जाओ देखें कि अलाया उसे उतारने के लिए आता है कि नहीं तब ये शुने बड़े शब्द से चिला कर प्राण छोड़ दिये और मंदिर का परदा उपर से नीचे तक फटकर दो टुकड़े हो गया जो सूबेदार उसके सामने खड़ा था जब उसने उसे इस प्रकार प्राण छोड़ते हुए देखा तो कहा सचमुच्छी ये मनुश्य परमेश्वर का पुत्र था कैस्त्रियां भी दूर से देख रही थी उनमें मर्यम, मगगलीनी और छोटे याकूब की और योसेस की माता मर्यम और शलोमी थी जब वो गलील में था तो ये उसके पीछे हो लेती थी और उसकी सेवा टहल किया करती थी और और भी बहुत सिस्त्रियां थी जो उसके साथ यरुशलेम में आई थी जब संध्या हो गई तो इसलिए कि तयारी का दिन था जो सब्त के एक दिन पहले होता है अरिमतिया का रहने वाला यूसुफ आया जो प्रतिष्ठित मंत्री था और स्वयम परमेश्वर के राज्जी की बाट जोहता था वो हियाव करके पीलात उसके पास गया और यीशु की लोथ मांगी पीलात उसने आश्चर्य किया कि वो इतने शेक्र मर गया और सूबेदार को बुला कर पूछा क्या उसको मरे हुए देर हुई सो जब सूबेदार के दौरा हाल जान लिया तो लोथ यूसुफ को दिला दी तब उसने एक पतली चादर मोल ली और लोथ को उतार कर उस चादर में लपेटा और एक कब्र में जो चट्टान में खुदी गई थी रखा और कब्र के द्वार पर एक पत्थर लुड़का दिया और मर्यम मगदलीनी और योसेस की माता मर्यम देख रही थी कि वो कहां रखा गया है जब सब्ध का दिन बीट गया तो मर्यम मगदलीनी और याकूब की माता मर्यम और शलूमी ने सुगंधित वस्तुएं मोल ली के जाकर उस पर मलें सब्ताह के पहले दिन बड़ी भोर जब सूरज निकला ही था वे कब्र पर आई वे आपस में कहती थी हमारे लिए कब्र के द्वार पर से पत्थर कौन लुड़काएगा जब उन्होंने आँख उठाई तो देखा के पत्थर लुड़का हुआ है क्यूंकि वो बहुत बड़ा था और कब्र के भीतर जाकर उन्होंने एक जवान को श्वेत वस्त्र पहने हुए दाहिनी और बैठे देखा और बहुत चकित हुई उसने उनसे कहा चकित मत हो तुम येश्यू नासरी को जो क्रूस पर चड़ाया गया था ठोंती हो वो जी उठा रहे यहा नहीं है देखो यही वो स्थान है जहां उन्होंने उसे रखा था परंतु तुम जाओ और उसके चेलो और पत्रस से कहो कि वो तुम से पहले गलीर को जाएगा जैसा उसने तुम से कहा था तुम वहीं उसे देखो और वे निकल कर कब्र से भाग गई क्योंकि कप-कपी और घबराहट उन पर च्छा गई थी और उन्होंने किसी से कुछ न कहा क्योंकि डरती थी सप्ताह के पहले दिन भोर होते ही वो जी उठकर सबसे पहले मर्यम मगदलीनी को जिसमें से उसने साथ दुष्टात्माई निकाली थी दिखाई दिया उसने जाकर उसके साथियों को जो शोक में डूबे थे और रो रहे थे समाचार दिया और उन्होंने ये सुनकर के वो जीवित है और उसने उसे देखा है प्रतीती न की इसके बाद वो दूसरे रूप में उनसे दो को जब वे गाव की ओर जा रहे थे दिखाई दिया पीछे वो उन ग्यारहों को भी जब वे भोजन करने बैठे थे दिखाई दिया और उनके अविश्वास और मन की कठोरता पर उलाहना दिया क्योंकि जिन्होंने उसके जी उठने के बाद उसे देखा था उन्होंने उनकी प्रतीती ना की थी और उसने उनसे कहा तुम सारे जगत में जाकर सारी सृष्टी के लोगों को सूसमाचार प्रचार करो जो विश्वास करे और बपतिस्मा ले उसी का उधार होगा परत जो विश्वास न करेगा वो दोशी ठहराया जाएगा और विश्वास करने वालों में ये चिंद होंगे वे मेरे नाम से दुष्टात्माओं को निकालेंगे नई नई भाशा बोलेंगे सांपों को उठा लेंगे और यदि वे नाशक बस्तू भी पी जाएगे तो भी उनकी कुछ हानी न होगी वे बिवारों पर हाथ लगे और वे जंगे हो जाएगे निदान परभू येशु उनसे बातें करने के बाद स्वर्ग पर उठा लिया गया और परमेश्वर की दाहिनी ओर बैठ गया और उन्होंने निकल कर हर जगे प्रचार किया और परभू उनके साथ काम करता रहा और उन चिन्हों के द्वारा जो साथ साथ होते थे वचन को दिढ़ करता रहा आमीन साथ करता रहा झाल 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 झाल